Hello student, I am M K Tyagi और आज हम बात करने वाले हैं अपने फिजिक्स का जो पहला पार्ट है उसके पहले चैप्टर की। चैप्टर नंबर फर्स्ट, विद्युत क्षेत्र मीन्स इलेक्ट्रिक फील्ड। ओके, तो विद्युत क्षेत्र में स्टार्टिंग हम चार्ज से करते हैं, आवेश से करते हैं, जो हम पढ़ चुके थे, तुमने कॉपी में लिखा हुआ है, उसको पढ़ना है एक बार। उसके बाद जैसे हम आगे चलते हैं, एक हमारा इम्पोर्टेंट टॉपिक आता है, आवेश पढ़ा है तुमने, उसके बाद विद्युत क्षेत्र की बातें पढ़ी हैं। उसके बाद हमारा एक टॉपिक आएगा, बुक में देखना है, विद्युत द्विध्रुव, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो देखते हैं विद्युत द्विध्रुव क्या होता है। पहली बात, दो बिंदु आवेश लीजिए। अब बिंदु आवेश क्या होते हैं? आवेश क्या है? किसी वस्तु का गुण है जिसकी वजह से वो हल्की वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करने लगती है। तो अपने को क्या करना है, कोई ऐसी वस्तु लेनी है जिनका आकार बहुत ही कम होता है और उनको आवेशित कर देना है, तो उस वस्तु को बोलेंगे हम बिंदु आवेश। ओके, तो ऐसे ही हमने दो बिंदु आवेश लिए हैं, ठीक। एक पर है प्लस क्यू चार्ज, दूसरे पर है माइनस क्यू चार्ज। तो जरा देखो इसमें खास बात क्या है, इस पर भी क्यू चार्ज है, इस पर भी क्यू चार्ज है, बट इस पर पॉजिटिव है, इस पर नेगेटिव है। तो मैं क्या कह सकता हूँ, दोनों आवेशों का परिमाण समान है लेकिन प्रकृति विपरीत है, और इनको कुछ दूरी पर रखा गया है, और टेक्निकली ये दूरी होती है बहुत ही कम, जिसको हमने टू ए से रिप्रेजेंट किया हुआ है। तो यही जो तुम्हारे सामने एक सिस्टम, एक निकाय बनकर तैयार हुआ है, इसी को हम विद्युत द्विध्रुव बोलते हैं। तो डेफिनेशन क्या बोलती है, वह निकाय जिसमें समान परिमाण परंतु विपरीत प्रकृति के दो आवेश, समान परिमाण, परिमाण समान है परंतु विपरीत प्रकृति, प्रकृति कैसी है, पॉजिटिव और नेगेटिव, विपरीत प्रकृति के दो बिंदु आवेश एक दूसरे से अति अल्प दूरी, जो कि हमने ली हुई है टू ए, अति अल्प दूरी पर रखे हों तो वह निकाय क्या कहलाता है, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कहलाता है। तो जरा डेफिनेशन को एक बार और देख लेते हैं। वह निकाय जिसमें समान परिमाण परंतु विपरीत प्रकृति के दो बिंदु आवेश एक दूसरे से अति अल्प दूरी पर रखे हों, निकाय विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कहलाता है। एग्जाम्पल जैसे N A C, N A C L, ये मैं N H four C L गलती से लिख गया, N A C L, H two O, H C L etcetera. अब देखो तुमने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, जैसे एच सी एल होता है, ठीक है, ये जब ब्रेक होता है तो कैसे होता है, H plus C L, H पर हाइड्रोजन पर पॉजिटिव चार्ज, सी एल पर उतना ही नेगेटिव चार्ज। तो रियलिटी में ये कुछ ऐसे होते हैं, ये हाइड्रोजन का एटम हो गया, ये क्लोरीन का, जो इनके बीच का कुछ सेपरेशन भी तुम देख पा रहे हो, ठीक है। तो ये जो एक निकाय, एक सिस्टम बनकर तैयार हुआ है, इसी को हम बोलेंगे विद्युत द्विध्रुव।
तो इस सिस्टम को, इस निकाय को क्या बोल दिया हमने? विद्युत द्विध्रुव। आई होप ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। अब विद्युत द्विध्रुव क्या है? एक निकाय है जिसको देखा जा सकता है, फील किया जा सकता है, और इसकी एक प्रॉपर्टी होती है, गुण होती है, गुण होता है जिसको बोलते हैं विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण। और अब हमें विद्युत द्विध्रुव की एक विशेष प्रॉपर्टी, एक विशेष गुण जिसको हम विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण बोलते हैं, इसको डिस्कस करना है। तो देखिए विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है। ये क्या है हमारा विद्युत द्विध्रुव, ओके। इसमें से किसी एक आवेश का परिमाण लो, किसी एक का क्यों? क्योंकि दोनों का ही सेम है, तो हमने किसी एक आवेश का परिमाण ले लिया जैसे कि Q, okay. फिर क्या किया हमने, मल्टीप्लाई कर दिया इन दोनों के बीच की दूरी से। इन दोनों के बीच की दूरी कितनी है? टू ए है। तो डेफिनेशन क्या बनती है? विद्युत द्विध्रुव के किसी एक आवेश के परिमाण तथा दोनों आवेशों के बीच की दूरी के गुणनफल को विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं। इसे P से प्रदर्शित करते हैं, तो P is equal to हो गया Q into two A, जहां Q है द्विध्रुव के किसी भी एक आवेश का परिमाण और टू ए है इन दोनों के बीच की दूरी, ओके। अब विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की कुछ और खास बातें देखते हैं। तो पहली खास बात हमें याद रखना है, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण एक सदिश राशि है। विद्युत द्विध्रुव भौतिक राशि नहीं है, तो इस, इसके लिए ये प्रश्न ही नहीं उठता है कि ये सदिश है या अदिश, क्योंकि ये तो एक निकाय है। हाँ, इसकी बात कर रहे हैं हम तो। विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण एक सदिश राशि है, कहीं लिखा होगा देखो, हाँ यह एक सदिश राशि है और जिसकी दिशा होती है सदैव नेगेटिव से पॉजिटिव की ओर ऐसे। तो मैंने P के ऊपर वेक्टर लगाया हुआ है क्योंकि P, P means विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण एक सदिश राशि है और इसकी दिशा होती है नेगेटिव से पॉजिटिव की ओर। तो यह एक सदिश राशि है जिसकी दिशा सदैव ऋण आवेश से धन आवेश की ओर होती है। और विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण को वेक्टर फॉर्म में लिखा जाएगा P is equal to Q into two A. तो P क्योंकि सदिश राशि है इसलिए वेक्टर लगाया हुआ है, Q आवेश है, आवेश सदिश राशि होती है इसलिए कोई वेक्टर नहीं है, और टू ए क्या है, दोनों आवेशों के बीच की दूरी है। अब चूंकि दूरी वैसे तो अदिश राशि होती है, लेकिन अगर दूरी बहुत ही अल्प होती है तो हम इसको सदिश मान सकते हैं। तो यहाँ पर दूरी अदिश ना होकर सदिश है। नेक्स्ट, इसका एसआई मात्रक होगा कूलाम मीटर। कूलाम मीटर क्यों? क्योंकि क्यू क्या है, आवेश, आवेश का मात्रक कूलाम, टू ए क्या है, दूरी, दूरी का मात्रक मीटर, तथा इसका सीजीएस मात्रक डिबाई होता है। इंपॉर्टेंट बात है याद रखना, सीजीएस मात्रक डिबाई, डिबाई, ओके।
अब हम बात कर लेते हैं इसके, इसकी वीमा की। तुम्हारे याद होगा, अब देखो वीमा निकालते हैं, कैसे निकाल लेंगे वीमा, ज़रा ध्यान देना। तुम्हारे याद होगा आई मीन्स धारा, धारा इक्वल टू होता है क्यू अपॉन टी, क्यू आवेश हो गया तो Q is equal to I into T. I धारा है, धारा को हम एम्पियर में मेजर करते हैं और ये क्या है टी, टी यानी कि समय, इसको सेकंड में मेजर करते हैं। ओके, तो P is equal to होता है two A into Q. Okay, हाँ, तो टू ए क्या थी, दूरी, और दूरी की वीमा क्या होती है, एल। क्यू क्या है, आवेश। आवेश की अभी हम देखते हैं, आवेश बराबर क्या होता है, धारा इंटू समय। धारा की वीमा ए, समय की वीमा टी। तो इसका डायमेंशन फॉर्मूला क्या बनता है, एम एल टी ए। तो ध्यान दो, एम है नहीं, जीरो, एल एक है, टी एक है, ए एक है। तो ये हो गया आपका डायमेंशन फॉर्मूला। तो डायमेंशन फॉर्मूला क्या बनता है इसका, M zero L one T one A one. ये हो गया हमारा विमीय सूत्र, डायमेंशन फॉर्मूला। अब हम विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण से रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल करके देखते हैं। पहला एग्जाम्पल, 3.2 माइक्रोकूलाम परिमाण के दो आवेश एक दूसरे से एक एंगस्ट्रॉम की दूरी पर रखे हैं, निकाय का द्विध्रुव आघूर्ण ज्ञात कीजिए। तो द्विध्रुव आघूर्ण का फॉर्मूला बच्चों P is equal to two A into Q. Two A क्या है, दोनों के बीच की दूरी जो दी हुई है हमें वन एंगस्ट्रॉम। वन एंगस्ट्रॉम को मीटर में बदलोगे तो क्या आएगा, one multiply ten the power minus ten metre. Okay, ये हो गया टू ए। क्यू, क्यू कितना गिवन है, थ्री पॉइंट टू माइक्रोकुलाम, तो multiply three point two micro, micro को हटाइए, ten the power minus six coulomb. तो आंसर क्या आया आपका, three point two multiply ten the power minus sixteen, answer is coulomb metre. Okay, next example क्या है हमारा, चित्र में दर्शाए गए दो आघूर्णों का परिणामी द्विध्रुव आघूर्ण ज्ञात कीजिए। चित्र में देखते हैं, दो द्विध्रुव आघूर्ण दिए हुए हैं पी वन पी टू, जिनके बीच का एंगल कितना है तीस डिग्री। तो हमें एक पी वन हो गया, एक पी टू हो गया, इसका परिणामी कैलकुलेट करना है। तुम्हें याद होगा इलेवेंथ में हमने पढ़ा था, जैसे दो फोर्स हुआ करते थे, बल हुआ करते थे, एफ वन ऐसे एफ टू, और हमें इनके बीच का एंगल थीटा हुआ करता था। तो अगर जब हमें परिणामी यानी कि रिजल्टेंट निकालना होता था तो क्या फॉर्मूला था, P is equal to bracket और sorry under root एक मिनट, तो क्या फॉर्मूला था? F one square plus F two square plus two F one F two cos theta. तो यही फॉर्मूला अब हम यूज़ करने वाले हैं अपने इस क्वेश्चन में। तो क्या फॉर्मूला बनता है यहाँ पर परिणामी के लिए? P is equal to under root P one square plus P two square plus two P one P two cos theta. Okay done. तो P is equal to P one square means P one square value यही है, P two square P two भी पी टू ही है, plus two P one into P two cos तीस डिग्री, क्योंकि एंगल क्या है तीस डिग्री। कोस तीस का तुम मान जानते ही हो कितना होता है, रूट थ्री बाय टू। तो ये वैल्यू इतनी ही है, ये इतनी ही है, यहाँ रूट थ्री बाई टू की वैल्यू रखना, सॉरी मैं ये भूल गया, और इसको सॉल्व करना। अब नेक्स्ट टॉपिक में कुछ और इससे आगे की बात करते हैं। ओके।